कोई कनेक्शन
चलो
अमित शाह।
है क्या कि कांग्रेस पार्टी तमाम मुद्दे उठाती रहती है, कुछ सही कुछ गलत, छोटे छोटे और पथराव के पथराव के मुद्दे सामने आते रहते हैं, जहां ट्रेनों पर पथराव भी हो रहे हैं।
अच्छी बात कही है।
यानी कि एक जम्मू कश्मीर का एक हमने देखा था मोडस ऑपरेंडाई, वो अब ट्रेनों पर इस्तेमाल होता हुआ नजर आ रहा है। वारिस पठान, मैं आपसे पूछना चाहती हूं, कुछ कनेक्शन है क्या? कुछ कनेक्शन है कि कांग्रेस पार्टी की ट्रोल आर्मी, जिस तरह अश्विनी वैष्णव ने कहा, और इन घटनाओं के बीच में?
ए देखिए नविका जी, केंद्र सरकार टोटल फेल हो चुकी है, रेल मंत्रालय टोटल फेल हो चुका है। हमारे देश का इस तरह की रेल घटनाएं आम दिन हो रही है। अब इस तरह का कोई भी जो रख रहा है ट्रैक के ऊपर, ये गलत है, नहीं होना चाहिए। मगर सरकार की जवाबदारी बनती है सीसीटीवी कैमरे लगाए और वहां पे प्रॉपर से प्रोटेक्शन करे। अब बीच में भी एक दिन ऐसा एक फोटो आया, राइट विंगर्स ने चलाया कि कुछ भारत में लड़के पठानी सूट वूट पहने हुए हैं जो ट्रेन के ऊपर ये लग रहा है भारत का दिखाया। फैक्ट चेकर उन्होंने चेक किया तो पता है किया कि भारत का है नहीं, बाहर का है। तो काफी लोग तो इस तरह की अफवाहें भी फैला रहे हैं। अब ट्रेन पे पथराव होना, मेरा तो आपके पास लाइव एग्जाम्पल है। पिछला अभी साल डेढ़ साल हुआ गुजरात का जब विधानसभा का चुनाव था, आपने भी दिखाया था अपने चैनल पे, मैं, असद ओवैसी साहब, हम सब जा रहे थे वंदे भारत के अंदर, अचानक से एक पत्थर आके वहीं पर गिरा जहां पे हम लोग बैठे हुए थे, वहीं का कांच टूट गया जो कंपार्टमेंट में हम थे। बाद में पता चला, पुलिस ने रिपोर्ट दिया रेलवे ने कि वहां पे सामने काम चल रहा था तो पत्थर उड़ के आया। अब पत्थर उड़ के आया, उसको तीस डब्बे नहीं दिखे, सिर्फ वही दिखा जहां पे मैं और असद ओवैसी साहब बैठे थे। तो ये भी सरकार का फेलियर है। सरकार ने क्या इंक्वायरी किया उसके बारे में, आपके चैनल ने तो पूरा दिखाया था उसको। तो सरकार को खुद के अंदर झांकना चाहिए पहले कि खुद कहां फेल हो रही है, उसके बाद दूसरे को डालना चाहिए। अब गिरिराज सिंह मंत्री है, उनको इस तरह का बयानबाजी करना कि गोधरा टू हो सकता है, तो मैं पूछना चाहूंगा तुम्हारा इंटेलिजेंस क्या कर रहा है, सरकार क्या कर रही है, प्रिकॉशनरी मेजर क्यों नहीं लेते, क्या होने के बाद में सरकार जागेगी क्या? अब आप सवाल करते हो विपक्ष के, जबकि सवाल करना चाहिए आपको मोदी से कि बताइए आपने क्या प्रिकॉशनरी स्टेप्स लिया कि इस तरह की घटनाएं देश में ना हो, इस तरह से रोकने के लिए आपने कोई तो स्टेप लिया होगा, मगर नहीं, चुनाव है।
रोहन गुप्ता, रोहन गुप्ता जवाब दें, रोहन गुप्ता जवाब दें।
नहीं नविका जी, दस सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड जवाब, दस सेकंड मैंने कंप्लीट नहीं किया बात,
देखिए, मैं दोनों के जवाब दे दूंगा। जो समाजवादी पार्टी
अच्छा, दस सेकंड,
मैं खामोशी
के
दस सेकंड वारिस पठान को और चाहिए।
के साथ सुन रहा था। सुनिए रोहन भाई, बात सुनिए, उसके बाद जवाब दीजिए। दस सेकंड, दस सेकंड। नविका जी सुनिए, सुनिए रोहन भाई सुनिए, क्या हो रहा है मालूम है? देश में चुनाव आ रहे हैं काफी जगहों के ऊपर, महाराष्ट्र में भी चुनाव, और चुनाव के पहले बीजेपी कुछ ना कुछ कराना चाहती है। मैं आपके माध्यम से बोलना चाहूंगा, महाराष्ट्र में तो हम देख रहे हैं आए दिन आके रामगिरी जैसे भाषण दे रहे, हमारे हुजूर की शान में गुस्ताखी कर दिए, एफआईआर हुआ तो उनको अरेस्ट नहीं किया।
क्या बोल क्या बोल रहे हैं?
कुछ नीतीश राणे जैसे लोग आके मस्जिदों में घुस के मारने की धमकियां दे रहे हैं हमको, कुछ नहीं कर रहे। तो मतलब ये चुनाव के पहले का जो बीजेपी की तैयारी है पूरी तरह उसमें लग गई है बीजेपी। अभी आपको इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए सारी चीज का। किसी ने कहा एनआईए का इन्वेस्टिगेशन करो, कौन ऐसा ट्रेन के ऊपर रख रहा है, बिल्कुल होना चाहिए, सारी चीजों का इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए।
मुद्दा है, मुद्दा है रेलवे का। आप चले गए, आप चले गए कि आप कैसे टारगेट हो रहे हैं, मस्जिदें कैसी टारगेट हो रही हैं।
गिरिराज की बात का भी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, कहां से लाया है वो। मुद्दा देश की सिक्योरिटी का है, मुद्दा देश की इंटरनल सिक्योरिटी का है।
चुनाव तो आपको भी लड़ना है महाराष्ट्र में, ये क्यों नहीं? मैं जानना चाहती हूं आपसे, ये क्यों नहीं माना जाए कि आप पोलराइज करने की कोशिश कर रहे हैं? रोहन गुप्ता जवाब दीजिए वारिस पठान।
देखिए, बड़े दुख की बात है कि आज डिबेट कहां पे हो रही है और कहां पे लेके जा रहे हैं। मैंने पहले ही कहा, जो सरकार है उसकी जिम्मेदारी है। आंकड़ों की बात करें तो एक तिहाई तो एक्सीडेंट कम हुए, जो लोगों की मृत्यु है वो आधे हो चुके हैं। जो रेलवे सेफ्टी पे बजट है आठ लाख करोड़, आज यूपीए ने एक लाख करोड़ खर्च किया था, जो बीजेपी है उसने आठ लाख से ज्यादा करोड़ खर्च किया। इसका मतलब ये नहीं कि उनकी जिम्मेदारी नहीं, कहीं पे भी मैंने ये चीज नहीं कही। पर बात यहाँ पे ये कि आप सिलेक्टिव जो सवाल उठाते हैं, आप रेल हादसों पे सवाल उठाते हैं, पर जब ऐसे इंसिडेंट आते हैं तो आपके मुंह में क्यों दही जम जाता है? और ये बात करना कि इसमें भी राजनीति की भाजपा कर रही है, ये मुझे नहीं लगता कि इस प्रकार की ओछी राजनीति हमको करने की जरूरत है किसी को। ये देश की बात है।
वो पत्थर गिर के हमारे डब्बे पे आया, हमारे कंपार्टमेंट का कांच टूट गया।
पर सवाल है, विपक्ष का काम है सवाल उठाना। वारिस भी कोई भी विपक्ष हो, आप सवाल उठाइए, पर हर चीज पर सवाल उठाइए, सिलेक्टिव सवाल मत उठाइए कि जहां पे आपकी राजनीति को सूट होता हो वहां पे आप सवाल नहीं उठाएंगे, जहां आपकी राजनीति को सूट नहीं होता है वहां पे आप सवाल उठाएंगे।
पूरी ट्रेन में 40 कंपार्टमेंट थे, वहां पे पत्थर नहीं गिरा। क्या इन्वेस्टिगेशन किया आपने बताइए। अरे असद ओवैसी साहब के साथ में ट्रेवल कर रहे हैं, हमारे बाजू में कांच टूट गया। आप इन्वेस्टिगेशन करो कौन कर रहा है ये सारी चीजें।
कोई चीज में हिंदू मुसलमान मत करिए ना, आप हर चीज में विक्टिम कार्ड नहीं खेल सकते हैं।
हमारे साथ तो हो चुका है, वंदे भारत में हुआ है।
किसी ने सवाल नहीं उठाया। बात इतनी है कि जब इस प्रकार के इंसिडेंट है तो उस पर आपको बोलना चाहिए।
नहीं नहीं, विक्टिम कार्ड मेरे साथ हो चुका है, मैं तो विक्टिम हूं।
आप भूल जाइए कि वहां पे हिंदू और मुसलमान है, वो जो भी आदमी ये करता है वो देश का गुनहगार है, किसी भी कौम का हो, किसी भी जाति का हो, आपको बोलना चाहिए, तब आपकी
हम तो ट्रेन में ट्रेवल कर रहे थे और नविका कुमार ने बताया है टीवी के ऊपर पूरा पूरी घटना, किस तरह से ट्रेन था जा रहा था, वहां पे पत्थर गिरा, हमारे कंपार्टमेंट का कांच फूट गया,
विक्टिम कार्ड,
विश्वसनीयता होगी, तब आपकी
40 कंपार्टमेंट में नहीं गिरा वो,
विक्टिम कार्ड,
विश्वसनीयता होगी। आप सिलेक्टिव
किसने डाला था वो कांच,
वारिस पठान का
बात करेंगे तो विश्वसनीयता
किसने फोड़ने की
विक्टिम कार्ड।
नहीं होगी।
कोशिश किया?
मैं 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 समझ रही हूं वारिस पठान जी, आपको बाकी लोगों की भी चिंता
अरे हमारे साथ तो मैं तो विक्टिम हूं,
हर बार विक्टिम
नहीं है।
मैं तो
कार्ड, हर बार
आज
विक्टिम हूं, मेरे साथ तो
विक्टिम।
के आज के साबोटाज कॉन्स्पिरेसी एंगल पर आपको चिंता नहीं है, आपके साथ क्या हुआ वो बड़ी चिंता है।
हो चुका है,
लेकिन मैं गौरव आर्या जी को पूछना चाहूंगी।
है ना।
गौरव आर्या जी, सवाल ये है कि ये सिक्योरिटी लैप्स है, क्योंकि आप जिस तरह से देख रहे हैं, कभी सीमेंट का इतना बड़ा टुकड़ा आ जाता है रेलवे ट्रैक पे, कभी निकाल दिए जाते हैं पेंड्रोल के जो कनेक्शंस हैं वहां पर, और क, कभी आपने देखा कि रेल, रेलवे लाइन पर कोई ट्रैक्टर चला जाता है, कभी सिलेंडर है, कभी पेट्रोल है।
मुझे तो देश के इंटरनल सिक्योरिटी की चिंता है।
मैं पूछना चाह रही हूं, क्या इसमें आपको एक सिक्योरिटी एंगल से एक आईएसआई या किसी ऐसी टेरर ऑर्गेनाइजेशन का छाप लग रहा है, या इसमें कोई राजनीतिक कनेक्शन भी है, क्योंकि यहां ट्रोल आर्मी चलती है और वहां पर हादसे सामने आते हैं?
नविका, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद अपने शो में बुलाने के लिए। मैं ये कहना चाहूँगा कि आ, मैं अक्सर ये कहता हूँ कि किले के दरवाजे हर समय अंदर से खुलते हैं। ये भारत का इतिहास रहा है हज़ारों सालों का। किले के दरवाजे हर समय अंदर से खुले हैं। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि यस डेफिनेटली, देखिए ये एक टेररिस्ट हादसा होते होते बच गया, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कांग्रेस, बीजेपी, समाजवादी पार्टी ये सब करना चाहिए हमें, क्योंकि अगर वहां पे वो वाइट मटेरियल जैसा नाविका जी ने बोला है, अगर वो एक्सप्लोजिव है और अगर वहां पे गैस सिलेंडर लगाया गया है तो मंशा क्लियरली टेररिज्म थी। तो इसमें ना बीजेपी का मामला है, ना कांग्रेस का मामला है, ना ओवैसी साहब की पार्टी का मामला है, ना समाजवादी का मामला है। तीसरी बात, जब से कंस्ट्रेन करा गया है जम्मू और कश्मीर में टेररिज्म को, तो बाहर वाले हादसे लगभग बंद हो गए हैं, लगभग बंद हो गए हैं, हमें सुनने को नहीं मिला। जो लास्ट बड़ा वाकया हमें सुनने को मिला था that was Pathankot, जो कि पंजाब में है। उसके बाद बड़ा वाकया बाहर नहीं सुनने को मिला और आजकल छोटे वाकये भी जम्मू और कश्मीर घाटी और साउथ ऑफ पीर पंजाल के बाहर हमें सुनाई नहीं देते। तो क्या पाकिस्तान चुप हो गया? बिल्कुल नहीं। ऐसे हादसे करेगा क्योंकि इसमें लो इनपुट हाई आउटपुट है, इसमें कॉस्ट एंड कॉन्सिक्वेंसेज नहीं है। कहने का यह मतलब है कि आपने तीन चार लड़कों को पैसे दिए, उनको रेडिकलाइज करा, उनको बोला गैस सिलेंडर लगाओ, ये लगा दो, ये केमिकल लगाओ, ट्रेन उड़ जाएगी, और ये पहली बार नहीं हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर ट्रेन का एक्सीडेंट होता है ड्राइवर की लापरवाही से या सिक्योरिटी के मामले से, तो जरूर सरकार को क्रिटिसाइज करना चाहिए। और सरकार का, सरकार क्यों सत्ता में बैठी है इन चीजों को।
बिल्कुल सरकार क्रिटिसाइज आज भी होगी कि सरकार का इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट फेल हुआ है, ये तो आप मानेंगे कि नहीं मानेंगे गौरव जी?
भदौरिया साहब, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, भदौरिया साहब आप मेरी बात सुन लें।
सरकार इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट फेल हुआ कि नहीं बताइए गौरव जी, आप
भदौरिया साहब मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं सर, अगर आप मेरी बात सुन लें तो।
भदौरिया जी इंतजार कर लें, जवाब देने का समय दूंगी, काउंटर करने का समय दूंगी।
सरकार जिम्मेदारी क्यों नहीं है? आपने कहा सरकार जिम्मेदार नहीं है, नहीं नहीं, आपने क्या बोला कि सरकार जिम्मेदार क्यों नहीं होगी बताइए
आ,
ट्रेन रुकी हुई है,
जी।
जी
जिम्मेदारी तो सरकार की है ना।
ट्रेन रुकी हुई है, आपको काउंटर करने का समय दूंगी। गौरव आर्या जी अपनी बात खत्म कर लें।
हाँ दीजिएगा, हाँ दीजिएगा,
जी, तो मैं ये कहने की बात कर रहा हूं कि यह जिम्मेदारी सेंट्रल गवर्नमेंट की है और बिल्कुल सेंट्रल गवर्नमेंट को देखना चाहिए। लेकिन नाविका, मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि this was almost a terror incident, ये लगभग एक आतंकवादी हादसा हो सकता था जो कि बच गया, अच्छी किस्मत है। सिक्योरिटी एजेंसीज को हमें इतना कम भी नहीं आंकना चाहिए, क्योंकि हम ये तो कह देते हैं कि हाँ यहां पे हादसा हो गया, लेकिन हजारों हादसे जो सिक्योरिटी एजेंसीज तीन सौ पैंसठ दिन काम करके रोकती हैं, उनके बारे में हमें शायद पता भी नहीं चलता। और आखिरी चीज, इस समय है सब लोग, इस समय सब लोगों को मिलके पार्टी के अलग जाके कि आप पार्टी के प्रवक्ता हैं, पार्टी की एक लाइन है, वो सब छोड़ दीजिए।
जवाब जवाब दे दूं।
आप ये देखिए कि ये हादसे किसी भी सरकार के अंडर हो सकते हैं। मैं मामला ले नहीं जाना चाहता, एक एग्जाम्पल है जो मैं देना नहीं चाहता यहां पे, जो कि पिछली सरकारों में हुआ था और इतने लोग बेगुनाह जान से चले गए थे।
सब कुछ तो पिछली सरकार में, इस सरकार में कुछ हुआ ही नहीं।
पर मैं यहां पे तू तू मैं मैं करके जो you know political parties में मैं नहीं पढ़ना चाहता, that is not my, that is not my.
नहीं नहीं, ये क्या, ये क्या बात हुई कि मैं एक मामला बताना चाहता हूँ पिछली सरकार का।
Bhadauria साहब आप बोलने नहीं देते सर किसी को, कैसे काम चलेगा?
नहीं नहीं, गलत बात है, आप बायस होकर कहते हैं तो गलत बात है।
मेरी आपसे रिक्वेस्ट है सर, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है जी।
आप पिछली सरकार की बात करेंगे, सरकार के बारे में कौन बात करेंगे जरा बता दीजिए।
Navika, that is all what you have to look beyond politics is what I am saying.
बिल्कुल, और आज का जो ये हादसा होते होते बचा, कम से कम आज तो सारी पार्टियां, राजनीतिक दल एक साथ नजर आए।
नाविका प्लीज। एक, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, जवाब दे दूं।
क्या अनुराग भदौरिया जी आपको यह भी मंजूर नहीं है?
बिल्कुल, देखिए मुझे, मुझे गौरव आर्या जी की बात अच्छी लगी, लेकिन दो तीन बातें जो आस्ते से बीजेपी को सपोर्ट करके निकल गए वो ठीक नहीं है। अभी अगर सरकार विपक्ष की होती तो अभी अब सब चिल्ला रहे होते कि सरकार की क्या जिम्मेदारी है। भाई सरकार की भी कोई जिम्मेदारी है कि नहीं है कि सब हम तो कह रहे हैं कि हम सब साथ खड़े हैं।
उन्होंने कहा तो है कि सरकार की जिम्मेदारी है।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा, उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि पिछला एक हादसा मैं बताऊंगा। अरे पिछला क्या, सब कुछ चौदह से चौबीस के बारे में कोई बात ही नहीं करना चाहता। अगर सब कुछ अच्छा होता तो क्या चौ, अच्छा, चौदह में बीजेपी को मौका मिलता?
पठानकोट की बात उन्होंने कही तो है।
कहीं ना कुछ गड़बड़ था। अरे सुनने तो दीजिए मुझे, बोलने तो दीजिए।
अनुराग भदौरिया जी, मुझे लगता है, मुझे लगता है आपने यहाँ पर कानों पे कोई छाननी
अरे बोलने ही नहीं देते आप लोग, दिक्कत तो ये है, इतना
राधिका मुझे कुछ पॉइंट
लगा रखी है, आपको सुनाई ही वो देता है जिसको, जिसको आप उठाकर आप सवाल खड़े कर सकें, आपको बाकी बातें सुनाई ही नहीं देती हैं।
एजेंडे में बिजी हो जाते हैं कि बोलना शुरू करो चिल्लाना शुरू। अरे मेरी बात तो पूरी सुन लीजिए, मैंने बोला ही नहीं और आप लोग खड़े, अभी मेरी बात तो हो जाए।